आचामा तपाई हरू लाई महाकबी लच्मी पर्षाद देवकोटा का सुलोचना महाकाब्ब को ब्याख्या बिसलेशर गणने गई रहेचो तपाई हरू मेरो साथ दियरा यो महाकाब्ब को अंत एकदमाई रामरो संगा गरी दिना को लागी अनरोच छा रा अंतमा चाई रायादी रामरो लाग चा भने वीडियो योटा लाईक गरी दिने अब आ सुलोचना महाकाब्ब को शुरुआत गरों सुलोचना महाकाब लच्मी पर्षाद देवकोटा को दस दिन मां साथी घंटा मां रचना गरीये को महाकाब्ब हो येशको परकासन 2003 साल मा भाय को येव नेपाली खंड काब्बे परमपरा को अधोनी काल को दोसरो महा काब्ब हो जम्मा पंदरे सर्ग मा रचिते येव महा काब्बे 2007 साल पूर्ब को राडा कालिन समै का ठमांड उपएक तका को समाजी के जीमन को एथार्थ परस्थुत गरिये को छा महाकाब्य को पर्थम सर्ग मंगल चरण मां खर्च गरिये को छा बने कथा बस्तु को शुरुगाद दोसरो चरण बाटा भाये को छा महाकाब्य लच्मी परशाद देवकोटा दोसरो शर्ग बाटा सुलोचना महाकाब्य को शुरुगाद गरे यहां चाहिं पूर्खावली को बरड़ शुलोचना को चाहिं पूर्खावली को बरड़ गरियेकुचा सुलोचना का पिता 70 मर्धन गयनेस्वर में बस्चन उनी 1924 अठारे मा पर्थम विश्युद्धमा लड़े का कप्तान हुन उनी को लड़ाई मा यवटा आखा गुमाईये का थिये उनी की आमा मखना रा 1925 साल मा बीए फाइनल को जाच दिने दाजु हरू चंड मर्दन तिम्रे मर्दन छन सुलोचना लाई घर माई घर काई काम रा घर माई अध्यन गणने नारी को रूमा परस्तुद गरिये को छा महा काब्ब को तेसरो सर्गबाटा कथा बस्तु को विकास भये को छा एस सर्ग मा बैनेश्वर मा रहे का पंडित बासु देओ अर जियाल सुलोचना का भूबा सत्तुरू मर्दन का साथी होन उनी का एक जना अनांग नाथ नाम का छोरा छन आनांग नाथ पनी सत्तुरू मर्दन रा तिम्रे मर्दनका कोलेज मा साथी थीयो एक दिन को घटना हो पासा खेलदा सत्तुरू मर्दन रा बासु देओ का बीच मा नारामरो जहगडा होन चा गाली गलोच रा भना भन्न होन चा तेसपची उनी हरुको आवज जावत घर मा बंध होंचा छोरा हरुको बीच भने भेट घाट कूरा कहानी चली रहे को थियो एक दिन अनांग लाई उनी का साती हरु कर गरे रा अपनो घर चाही बलाए गप गर्दा गर्दाई बेलुका आठ बजी सक्यो घर बाटा बाहिरा निश्कदा अनांग बाटो भिगाए राचाही बाटो भुलाए राचाही वो बगयचा तरफ गयो तेहां उनी को जून को उज्यालो मा सुन्दरी सुलोचना को गीद गाई रहे को देखे उनी हरु ये करका लाई देखे देखी भाव बिभोर बने राशुलोचना अनांग लाई माथी लागने खोजिन राउनी भक्राई माथी बाटा आये को पची कुनेई बेला आउला भनेरा बाचन दियरा चाही वो अनांग तेहां बाटा गयो अरको दिन सत्तुरु मार्दन को घार को कोठा मा अनांग रा मार्दन सत्तुरु हरु चाही इसवर चान भनेरा तेश को विशे मा चार्षा गरी रहे का थिये सुलोचना रा उनी हरु बाहस सुने रा चाही वसी की हुन छे उनी हरु बाहस मा बूबा सत्तुरु मार्दन ढोका बाहरा बाटा सुनी रहे को थिये अनंग चाहीं इसवर छान को पच्छमा थियो रा सत्तुरू मर्दान का छोरा तिम्रे मर्दान रा चंड मर्दान उनी हरू इसवर छाइनन बने तेसको बारे मा भन दै थिये। सुलोचना अनंग को पच्छमा समर्थन जनाई की हुन छे। उनी हरू बीच मा बहत सली रहे को वेलामा धोका भीत्र चाहीं सत्तुरू मर्दान सुलोचना का भूबा पच्छन रा उनी चाहीं सुलोचना तेहां बाटा उनी लाई देखेरा भागछीन। तेश पच्छी सत्तुरू मर्दान ले अनंग लाई नारामरो गाली गलोच गर छा। रा उसलाई तेहां आपनो घर बाटा बाईरा जाने कुरा भन चा। तेश पच्छी तेहां बाटा घर गई हाल चा। तेश दिन बाटा चाहीं तेव घर माउने बाटो बंद भाई हाल चा। तेश पच्छी चाहीं कि एही दिन पच्छी सुलोचना को भीहे को कुरा चल चा। सत्तरू मर्दन ले आपनो कुल घराना आरा इजज सबाई मिलावने कड़नाल परताब सिंग को एकलो छोरा बिलास सिंग सिता आपनी छोरी सुलोचना की भीहे गरी दिने नीधो घर चा। सुलोचन लाइन चीन्ने ना भूजेको उनी अपनी आमा लाई अफू लाई अनांग मन परेको कुरा बताओचीनि तरा उनीको आमा मखना ले उनी लाई ताथाम नम गाली गरीने। रावनी को कोठामा थुने रा राखी का खान पान गरने ब्यास्था नोकरानी काला लाई खटाएन। सत्तुरू सुलोचना चाहिं मुर्चित भनिन काला पनी चिंचित भनिन। राकाला चाहिं स्वयम पती पविर्ता नारी भाय काले उनी लाई सुलोचना परती माया लागे। काला ले आपु लाई रामरो संगा भुझे की सुलोचना की बीहो अगिलो रात अनंग संगा चाहिं भागने को लागी यह जना बनाईन। राकाला मारफा चाहिं अनंग लाई चिर्थी गयो। तेस पचि अनंग ठीक समय में ठीक ठाओ नापुगे को कारले गयार्दा सुलोचना को आमा मखना तुलोचना लाई घर में लागेरा कडा निगरानी माऌ उस लाई घर में बंद कार सिन। तेस पची भी ए गरे रचाएं आपनो घर गई की सुलूचना घर मा चाहीं मन ना लागने रा गुंडा हरुको साथ मा चाहीं बिलास सिंग गुंगने उनीको बेहर नारामरो रा शरीर को आकार बाटा पनी नारामरो भाय को कारले गर्दा उसलाई आपनो पति को रूममा बिलास सिंगो को दोसरों भी हे गरे राचाहिं आरकी बुहारी भितराईने सुलोचना सासू रसावता का ताड़ना सहे राचाहिं सिरी किष्णे का भक्ती गरने ठाली की हुन छे त्यस पच्छी केही दिन पच्छी चाहिं बहिनी सुलोचना लाई घर मा सुरहू ताड़ना छा भने राचाहिं दाजू तिम्रे मार्दन सुने के हुन छे बिलास महल मा गई गए राचाहिं उनी जोई हरुलाई भेटे रहा केही बेर कुरा काहनी बटा बहिनी को अल्पत्र रहा अपहलना भाएको थाहा पाई हाले उनी को चाहिं घर मा रहे की बहिनी बिज़ूली चाहिन नाराम्रों सुभाव की थिन रहा आरको परति आकरसड केटा हरू देखे रधा उनि हरू परति आकरसड उने सवबाऊ नीको थियो। तेस पाची जब तिम्रे मर्दान उनी को घर पूग छन तिम्रे मर्दान लाई आफू तीरा आकर्सट गरने भीजूली चाहन छिन रात तरा तिम्रे मर्दन उपरती आकर्षत हुदैना रापनो बहिनी को पीडा दुखलाई भुजेरा उनी लाई समझायरा तेहां बाटा हीड़ छा तेश पची अंतमा चाहीं घर गाई सके पची उचाहीं भीजुली नोकर बाटा चाहीं गर भावती हुँचे नोकर घर बाटा भागे राचाहीं तेहां बाटा हीड़े रा टाड़ा गई आलचा तेश पची आमा मखना लेचोरी लाई कसलाई थाहा नादी सुन्दरी जलमा आपनो मोही जिवनू नाम गरेको जीपू को घर लगे राचाहीं रागछीं अरुको कसाई संगा कलकत्ता मागी भने रा परचाल गरचीं यस तो थियो की उनी लाई चाहीं जेपू मा राखीं गरभावती बिजुली लाई रा चाराई तीरा हल्ला फाईलाईन की उनी चाहीं कलकत्ता मा गई सके कियोंचे सुलोचना का दाजू तीमरे मार्दान घुमदा घुमदाई चाहीं सुन्दरी जलको जेपू को कूटी मा पूँछान रा उनी चाहीं बिजुली के सितकरी भये को देखे रा आश्चारे परचान रा बिजुली को आपनो दुख सुनावने आशु झारे पची तीमरे बच्चा को सेवा गरी तीहीं बश्चन उता बिला सिंग घर मा यूटा ज्यामने नाम का चाहीं चस्मा लगाए रा दुबलो पातलो छियक अगलो मांचे चाहीं नोकरी खोजदयाये का थिये उसको घर मा चाहीं सुनी विकास मिलने रा उ कोठा सफा गणने बगयाचा हेर ने किन मेल गणने काम को जिम्मा दी महीना को आठ रुपिया दीने नीधो घर्चन रा उ चाहीं बिहाना बिहाना चाहीं फूल टीपेरा यवटा जोपा फूल दानी मा राख थेओ भने अरको जोपा सुलोचन लाई दीन थेओ उसको मंदिर मां यउटा राम रो राधा किष्णा को मुर्ति पनी बनायो मुर्ति लाई हेरी शाके पची तेहीं गयरा सुलोँचना पनी पूजागर नी गयो पूजा बासुरी भजाय को कारड उनिलाई लाग छाकी यो अनंग हो तरह फेरी भन्छिन की हो की होई ना भने यस तो अश्चरिय महसु सुन छा तेस बाची उसले चाहीं दाराज मा अनंग को चाहीं एक दिन चाहीं एक राती कांची स्वासनी को कुरा सुने रा चाहीं बिलास जिंग सुलोचना को कोठा मा पूग छन उसले दाराज मा अनंग को अनंगले पठाय को यह उटा चिठी भेटियो उसले किष्णा को मुर्ती उठायरा चाहीं सुलोचना को टाव को मा हानेओ उनी को मुख बाटा हात मा टाव को बाटा चाहीं रक्त भगने थालेओ उसको यह पारा देखे रावा सूलोचना यह अनंग जासतो को होला भने विचार करें उता चाही कनरली ले यो अनंग भनने को होला भने जिग्यासा राखिन रात तेही नई बेला जैमान ले अनंग रा सुलोचना को बाल काल देखी संपूड घाटना बताओ दै सुलोचना पवित्र राचोखो भाय को प्रिष्ट राती मैं तेहा बाटा अलाप भायो रा जैमान मह संपूड कूरा सुने परशी सुलोचना ले अनंग तेही हो भनने अनुमान गरिन रा तेहा उसको स्वासनी उसको चाही सासु कनरली को अनुरोद मा तेहा तेही राती सुलोचना लाई तेही बसने दिने नीधो गरे रा सुलोचना राती भरी रूदा रूदाई थाकिन तरह बिलास सिंगलाई रात भरी ने दरा लागेना उसले आपूले महान दोसी ठानी अपहेलना गरे को कारा लेगर दा एदम इच्छटपटी महसूस हों चाही आपनो आपूलाई चाही आत्मे हत्या गरिली चाही राच्छाय रोगले चाही गरस्त बने की सुलोचना को बाचने संभावना ना देखे पची उने लाई भोली पल्टा चाही आर्ग आर्य घाटे भोरी पल्टा चाही आर्य घाटे मा लाग चान राती ही नई बेला भीजुली लाई पतीनी को रूप मा चाही स्वासनी बनाये का तिमरे मर्दन तेहां आई पूग चाही उत्ता चाही राती घर छाडे राचाही हिडे का जैमन पनी सके ना जैमन हारे घाट माँ चाही आई पुगदा सुलोचना ले उनलाई देखने साथ पराड त्याग गार छिन त्याग भैक्ती अनांग नही हो भन्ने साभाई लई थाहा भाई पच्छी त्याँ भाई का साभाय भ्यक्ती हरो रूने ठाले महा काब TI kleine को कथा भौस्ट्य यसरी खतम भ्ये कोच्छा साथि हरो यह महा काब करतो हम राम्र लगी